नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। हम लोग भी बहुत अच्छे हैं। स्वागत करती हूँ अपने सारे दोस्तों का आपके अपने ही चैनल me Saheli पर। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ sev namkeen की रेसिपी एकदम अलग तरीके से, बनाना भी है अलग तरीके से और इसमें जो सामग्री जाएंगे वो भी बिल्कुल नया है। तो यहाँ पर एक कप बेसन को अच्छे से छान के और लेना है, क्योंकि बेसन में कभी-कभार होता है ना कि दाल का दाना रह जाता है तो उसे आपको छान के निकालना होता है। तो अलग सामग्री में ये है चावल के आटा। तो फ्रेंड्स, एक कप हमारा चावल का बेसन रहेगा तो उसमें आधा कप चावल का आटा ऐड कर रही हूँ। आपके पास यदि चावल का आटा है तो आप एक बार ज़रूर डाल के बना के देखें। ये जो है sev namkeen बहुत ही ज़्यादा खस्ता बनता है और इसका कलर जो है बहुत ज़्यादा सफ़ेद सफ़ेद सा रहेगा। चावल के आटे और बेसन को हमें पहले अच्छे से छान के मिक्स कर लेना है। यदि आपके पास चावल का आटा नहीं है फ्रेंड्स तो आप सिर्फ बेसन से भी बना सकते हैं, वो भी sev namkeen बहुत ही अच्छा बनता है। लेकिन चावल वाला जो sev namkeen है वो और भी ज़्यादा कुरकुरा बनता है और इसका टेस्ट थोड़ा अलग सा होता है। तो आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। घर में चावल का आटा यदि आपको बनाना है बहुत ही आसान तरीके से आपको रेसिपी चाहिए, कमेंट कीजिएगा, मैं वीडियो का लिंक आपको दे दूँगी। तो यहाँ पर हमारा बेसन और चावल का आटा अच्छे तरीके से मिक्स हो चुका है। अब इसे रखना है साइड में और यहाँ पर लेना है एक कोई भी बर्तन और इसमें हमें बनाना है मसाला। तो आधा चम्मच इसमें डाला है मैंने लाल मिर्ची पाउडर। मिर्ची आप अपने स्वाद के अनुसार डाल लीजिएगा। ऐसे sev namkeen थोड़ा सा चटपटा ही अच्छा लगता है, तो सारा मसाला थोड़ा आप चाहे तो ज़्यादा ज़्यादा भी करके डाल सकते हैं। अब यहाँ पर डाला है मैंने छोटे वाले चम्मच से दो चम्मच धनिया और जीरा का पाउडर। तो यहाँ पर देखिए इस टाइप के मसाले के लिए धनिया को और जीरा को साथ में ही पिसवा के रखा है मैंने। और साथ में डालना है आधा छोटा चम्मच अजवाइन। अजवाइन को हाथों से थोड़ा क्रश करके इसमें डालिए। अजवाइन का दाना छोटा-छोटा होता है तो ये आपको sev namkeen बनाते समय में दिक्कत नहीं करेगा। साथ में डालना है हमें एक छोटा चम्मच के जितना गरम मसाला पाउडर, ये ज़रूर डालिएगा। जो जो मसाला इसमें डाल रही हूँ सारे मसाले आप डाल के और sev namkeen बनाइएगा फ्रेंड्स। अब डालना है इसमें स्वाद के अनुसार नमक और इसमें डालना है हमें आधा चम्मच के जितना अमचूर पाउडर। अमचूर पाउडर या चाट मसाला, आप दोनों में से कोई भी एक चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे कि हल्का सा sev namkeen के अंदर खटास आएगा। और एक पिंच डालना है इसमें मीठा सोडा, इससे हमारा जो sev namkeen है वो बहुत ही ज़्यादा हल्का बनेगा। तो यहाँ पर देखिए आधा चम्मच अमचूर पाउडर डालना है। सारे मसाले को एक बार बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है।
और मिक्स करने के बाद देखिए कुछ इस तरीके से मसाला हमारा बारीक है। यदि आपके पास इस टाइप का पिसा हुआ मसाला नहीं है तो आप सारे खड़े मसाले का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मसाले को एक जगह करके और मिक्सर जार में डाल के अच्छे से बारीक करके पीस लीजिएगा तो भी आपका मसाला बहुत ही अच्छा चटपटा सा बनके तैयार हो जाएगा। इसमें थोड़ा एक चुटकी के जितना हींग पाउडर भी ज़रूर डालिएगा और भी ज़्यादा अच्छा टेस्ट आए, आएगा इसमें। अब डालना है इसमें दो चम्मच के जितना तेल, तो एक चम्मच और इसमें डालती हूँ तेल। तेल डालने से क्या होता है, ये बहुत ही अच्छा खस्ता बनता है। अब तेल में हमें मसाले को पहले बहुत अच्छे से मिक्स करना है और इसमें डाल देना है पानी। तो तीन से चार चम्मच के जितना इसमें पानी डाल दीजिए। पानी थोड़ा कम रहेगा तो ठीक रहेगा, यदि पानी ज़्यादा डाल दीजिएगा तो पानी यदि ज़्यादा बन गया आपका तो बेसन में मान लिया जाए आप घोल रहे हैं और पानी बच जाएगा तो साथ साथ में मसाला भी बर्बाद चला जाएगा। इसके लिए तीन से चार चम्मच आप पानी डाल के इसमें मसाले को बहुत अच्छे से तेल के साथ मिक्स कीजिए। ये थोड़ा सा गाढ़ा गाढ़ा सा होना चाहिए, यानी कि एक मिनट दो मिनट तक इसे आप इसी तरीके से मिक्स करते रहिएगा तो ये खुद ब खुद मसाला फूल जाएगा और तेल और पानी मिलके एकदम गाढ़ा सा एक पेस्ट के जैसे तैयार हो जाएगा। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। चैनल पर पहली बार आए हैं, हमारी बनाई हुई रेसिपी आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगेगा तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, तभी अगला वीडियो हमारा जब भी मैं डालूँगी आपके पास उसका नोटिफिकेशन जाएगा और आप हमारे लेटेस्ट वीडियो को देख पाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो है ये तेल और पानी और मसाले का जो घोल है बहुत अच्छे से तैयार हो चुका है। अब यहाँ पर थोड़ा थोड़ा सा करके इसमें बेसन जो मिक्स करके छाल के रखा गया है उसमें से इसमें डालते जाइए और मिक्स करते जाइए। तो पहले थोड़ा सा बेसन डाल के और अच्छे से इसे मिक्स कर लेती हूँ ये पानी मसाले वाले पानी के साथ। इसमें ध्यान रखना है कि इसमें ज़रा सा भी गुठली ना पड़े, ऐसे गुठली नहीं पड़ेगा क्योंकि इसे अच्छे से हाथ से फेंटा जाएगा। तो देखिए पहले थोड़ा सा बेसन के साथ सारे मसाले तेल को अच्छे से मिक्स कर लेना है। देखिए कुछ इस तरीके से वापस से इसमें थोड़ा थोड़ा सा बेसन डालते जाना है और पानी डाल डाल के इसे अच्छे से मिक्स करना है। तो इसका जो घोल है ना ही बहुत ज़्यादा आपको पतला करना है ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा रखना है। तो देखिए फ्रेंड्स, अब फिर से इसमें थोड़ा सा पानी डालना है और थोड़ा सा बेसन। तो एक बार में इकट्ठे आप पूरा बेसन भी चाहें तो डाल सकते हैं और चाहे तो इस तरीके से भी फेंट सकते हैं। इस तरीके से फेंटने से क्या होता है, हमारे बेसन जो है फेंटने में ज़्यादा समय लेगा और वो बहुत अच्छे से फूलेगा क्योंकि इसके अंदर चावल का आटा डला हुआ है। तो आप इसे जितना अच्छा से फेंटिएगा उतना ही खस्ता आपका जो है sev namkeen बनके तैयार होगा और बहुत अच्छा कुरकुरा बनेगा, लंबे समय तक ख़राब नहीं होगा। तो देखिए अब सारे को अच्छे से हाथ से फेंट के थोड़ा सा हल्का कर लेती हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, इसी तरीके से आप देख पा रहे हैं कि कितना इसका जो है घोल का थिकनेस है, बहुत ज़्यादा इसे पतला नहीं कीजिएगा। बहुत ज़्यादा पतला करने से क्या होगा कि sev namkeen आपका गोल गोल शेप नहीं लेगा, वो पिचकू पिचकू जैसा हो जाएगा। तो देखिए कुछ इस तरीके से हमें बनाना है, क्योंकि इसे बिना मशीन बिना सांचे का बनाना है तो बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी इसे नहीं रखना। बहुत ज़्यादा गाढ़ा रखिएगा तो भी आपको बनाने में दिक्कत होगा। अब हमारा जो ये मिश्रण है वो तैयार हो चुका है। अब चलिए आपको sev namkeen बना के दिखाती हूँ कि इसे कैसे बनाना है। sev namkeen बनाने के लिए यहाँ पर देखिए कितना छोटा सा मैंने पॉलीथीन लिया है। घर में कोई भी चीज़ का खाली पैकेट, जैसे दूध का, चाय पत्ती का, मैदा का, सूजी का, कोई भी चीज़ का जैसे खाली पैकेट होता है ना, बस उसी को लीजिए और उसमें ये बेसन वाले को घोल को डाल दीजिए बहुत अच्छे से। बहुत छोटा सा पॉलीथीन है, आप थोड़ा थोड़ा भी करके इसके अंदर बेसन डाल सकते हैं और चाहे तो इससे भी बड़ा पॉलीथीन आप ले सकते हैं। फ्रेंड्स, जो डब्बा से बनाया जाता है, खाली डब्बे से उसमें होल करके बनाया जाता है, यदि उसका रेसिपी चाहिए तो कमेंट कीजिएगा, मैं उस वीडियो का भी लिंक आपको दे दूँगी, तो उससे भी आप बना सकते हैं। लेकिन डब्बा वाला से ज़्यादा आसान होता है पॉलीथीन वाला। इसके किनारे से थोड़ा सा कट लगा दीजिए, जो फालतू का पॉलीथीन है उसे हट कट करके हटा देना है और सारे को कोना के तरफ ले जाइए और बारीक साइज में हल्का सा कट लगाइए। सबसे पहले फ्रेंड्स, यहाँ पर कट लगाने के बाद आपको किसी भी बर्तन के ऊपर थोड़ा निकाल के देखना है कि इसमें से sev namkeen हमारा सही से निकल रहा है या नहीं। तो चलिए मैं आपको वो भी करके दिखाती हूँ। देखिए कितना ही सुंदर से एकदम गोल मटोल सा, देखिए इसका शेप है ना, ज़रा सा भी चिपक नहीं रहा है, एकदम गोल गोल सा निकला है। यहाँ पर मैंने डाला है तेल को गर्म होने के लिए और आंच को मीडियम रखना है। तेल को बहुत ज़्यादा धुआं धुआं गर्म नहीं किया है मैंने। बहुत ज़्यादा धुआं धुआं गर्म करने से एकदम इसका कलर चेंज हो जाएगा, अच्छे से ये खस्ता नहीं बनेगा। तो इसी तरीके से आप तेल में इसे घुमा घुमा के जलेबी के जैसे बना लीजिए। बहुत ही आसान रेसिपी है फ्रेंड्स, आप जब चाहें तब इस sev namkeen को बना के तैयार कर सकते हैं, बिना कोई झंझट, बिना कोई मेहनत, बस घर में पड़े कुछ सामानों से ही ये बहुत सारा नमकीन आपके पास बन के तैयार हो जाएगा। और चाहे तो इस नमकीन में थोड़ा सा मूंगफली, थोड़ा सा करी पत्ता, ये सब भी फ्राई करके मिक्स करके और ज़्यादा से ज़्यादा नमकीन घर में तैयार कर सकते हैं। अब एक तरफ से जब ये तेल के ऊपर आ गया है तो इसे दूसरे तरफ से पलट देना है और हल्का हल्का सा इसमें हल्का सा इसका कलर चेंज हो, बस इतना देर फ्राई कीजिएगा, क्योंकि इसमें हल्दी पाउडर नहीं डाला गया है। इसका कलर बहुत ही अच्छा सफ़ेद सफ़ेद सा है, आप देख पा रहे हैं। और चावल के आटे के वजह से भी इसका कलर बहुत अच्छा आया है।
तो देखिए फ्रेंड्स, अब तेल जो है हल्का सा इसमें जो बबल्स आ रहा था वो शांत हो चुका है, यानी कि हमारा जो ये सेव है अच्छे से पक चुका है। अब इसे निकाल लेना है और इसी तरीके से सारे बचे हुए sev namkeen बना के हमें तैयार करना है। तो चलिए एक बार का और आपको बना के दिखाती हूँ जिससे कि आप अच्छे से समझ पाएँ। एकदम आसान रेसिपी है, आप जब चाहे बना सकते हैं, देख पा रहे हैं। और बहुत कोई हमारे दोस्त के पास sev वाले सांचा नहीं होता है तो वो कमेंट करते हैं कि हमारे पास ये मशीन नहीं है, तो उनके लिए तो ये वीडियो बहुत ही अच्छा होने वाला है। वो देखते ही बनाने चले जाएंगे, इतना अच्छा सभी को खाने में पसंद आता है। आप चाय के साथ ले सकते हैं, बच्चों को हल्का फुल्का भूख में दे सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, इसी तरीके से इसे भी फ्राई करके निकाल के फिर दिखाती हूँ। तो देखिए यहाँ पर हमारा जो है सारा sev namkeen बनके तैयार हो चुका है। अभी और भी बाकी है बनाने का, क्योंकि इतना नहीं बहुत ज़्यादा हो जाता है। दो कप यानी एक कप हमारा बेसन था और आधा कप चावल का आटा। देखिए कितना खस्ता है, देखिए फ्रेंड्स, है ना, बहुत ही ज़्यादा खस्ता है। इसे आप डब्बा में बंद करके रखें, जब तक चाहे एंजॉय करें, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है और एकदम सॉफ्ट भी नहीं होता है, बहुत ही ज़्यादा खस्ता बना है। तो फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ आज वाली रेसिपी आपको बहुत पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलती हूँ अगले वीडियो में फिर से एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.